हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे अगर हमें YouTube वीडियो के लिए Photoshop में थंबनेल बनाना है तो हम कैसे बनाते हैं। तो इस वीडियो में हम बिल्कुल बेसिक से सीखेंगे YouTube वीडियो के लिए थंबनेल बनाना। तो चलिए हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आप लोग Photoshop बिल्कुल शुरू से सीखना चाहते हो तो हमारे चैनल के माध्यम से सीख सकते हो और उन सभी वीडियो की लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएंगी। तो चलिए हम Photoshop को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर हमने Photoshop को ओपन कर लिया है। अब हमें यहाँ पे YouTube वीडियो के लिए थंबनेल बनाना है तो उसके लिए हमें एक नया पेज लेना है। तो नया पेज लेने के लिए फाइल मेनू में जाना है, न्यू पे क्लिक करें या फिर हम कीबोर्ड से कंट्रोल एन बटन प्रेस करेंगे। हमारे सामने छोटा सा डायलॉग बॉक्स बन के आ जाएगा। एक चीज़ आप लोग याद रखें, जब हम YouTube के लिए थंबनेल क्रिएट करते हैं तो उसका जो विड्थ होती है, विड्थ होती है उसकी 1280 पिक्सल और जो हाइट होती है उसकी हाइट 720 पिक्सल होती है। तो यहाँ पे हमको आना है और विड्थ में हमको टाइप कर लेना है 1280, 1280 टाइप करेंगे और यहाँ पे इंच लिखा है इस पे क्लिक करेंगे, यहाँ से हम पिक्सल पे टिक कर लेंगे। हाइट में हमको 720 रखना है, यहाँ पे हम 720 टाइप करेंगे और इंच में हम यहाँ पे पिक्सल रख लेंगे। ऊपर नेम दिया है, नेम में आप जो भी रखना चाहो, जैसे हम यहाँ पे रख लेते हैं यूट्यूब, यूट्यूब रखा। यहाँ पे हमको व्हाइट पे क्लिक कर लेना है और मोड में हमको आरजीबी कलर सेलेक्ट करना है और यहाँ से करेंगे ओके। ओके किया, हमारे सामने YouTube thumbnail का बिल्कुल करेक्ट पेज आ जाएगा। इतना काम करने के बाद यहाँ पे नीचे आपको रेक्टेंगल टूल में जाना है, रेक्टेंगल ले लेना है। रेक्टेंगल लेंगे और यहाँ से हम एक रेक्टेंगल ड्रा कर लेंगे कुछ इस तरीके से। रेक्टेंगल ड्रा किया, मूव टूल लेंगे और इसको हम यहाँ पे परफेक्ट इस तरीके से मिक्स करेंगे। जो रेक्टेंगल है इसको हमें ग्रेडियंट कलर में करना है तो रेक्टेंगल पे क्लिक करेंगे, आएंगे लेयर में, नीचे एक ऑप्शन दिया है लेयर स्टाइल का और यहाँ पे आना है ग्रेडियंट ओवरले पे क्लिक कर देना है। हमारे सामने कुछ इस तरीके का एक ग्रेडियंट बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ पे ग्रेडियंट पे क्लिक करेंगे, यहाँ से आप जो भी कलर लेना चाहो यहाँ से भी ले सकते हो या आप अपने हिसाब से इसमें फिल कर सकते हो। क्लिक किया, इस वाले कलर पे क्लिक कर लेना हमको, किया यहाँ पे क्लिक और नीचे एक ऑप्शन दिया है कलर का, कलर पे क्लिक करेंगे, यहाँ से आप जो भी कलर रखना चाहो वो कलर एडजस्ट कर सकते हो। जैसे यहाँ पे हमने ब्लू कलर लिया, तो थोड़ा हम ब्लू ये वाला लेंगे और यहाँ से कर देंगे ओके।
ये कलर हमारा यहाँ पे मिक्स हो जाएगा। फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे और कलर में आएंगे, यहाँ से हम ब्लैक कलर ले लेंगे कुछ इस तरीके से ब्लैक कलर, और यहाँ से करेंगे ओके। आप अपने हिसाब से जो भी कलर लेना चाहो यहाँ से आप मिक्स कर सकते हो ताकि आपका जो थंबनेल है थोड़ा प्रोफेशनल लगे। इतना वर्क करने के बाद यहाँ से ओके करना है और यहाँ से हमको ओके कर देना है। यहाँ पे हमारा जो पेज है YouTube thumbnail के लिए पेज रेडी हो गया है। फिर हम यहाँ पे एक सर्कल लेना है तो आएंगे और यहाँ से हम ले लेंगे इलिप्स टूल। इलिप्स टूल लिया और यहाँ से एक सर्कल हम इस तरीके से ड्रा कर लेंगे, कुछ ऐसे सर्कल ड्रा करेंगे और हम मूव टूल लेंगे, इसको यहाँ पे फिट कर लेंगे। फिट किया। फिर हम आएंगे लेयर में, लेयर स्टाइल में आएंगे, यहाँ पे कलर ओवरले का ऑप्शन दिया है, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ से इसका कलर हम येलो रखेंगे, येलो कलर यहाँ से हम रख लेंगे और कर देंगे ओके। फिर यहाँ से करेंगे ओके। जो हमारा कलर है कलर यहाँ पे रेडी हो गया। इतना काम करने के बाद फिर हम लेयर में आएंगे और लेयर स्टाइल में आएंगे और यहाँ पे आउटर ग्लो पे क्लिक करेंगे। आउटर ग्लो पे क्लिक करना है, यहाँ से कलर सेलेक्ट कर लीजिए आप जो भी कलर रखना चाहते हो, और यहाँ से ऑप्सिटी कुछ ऐसे रखनी है और यहाँ से साइज थोड़ा हमें ये वाला रखना है। फिर हम यहाँ से कर देंगे ओके। फिर हम रेक्टेंगल टूल ले लेंगे, यहाँ से रेक्टेंगल टूल लिया और यहाँ से कुछ इस तरीके का एक रेक्टेंगल हमको ड्रा कर लेना है। ये यहाँ पर हमने रेक्टेंगल ड्रा कर लिया। अब हमको यहाँ पे एक इमेज लेनी है, तो इमेज लेने के लिए फाइल मेनू में जाएंगे, ओपन पे क्लिक कर देंगे और जिस भी लोकेशन पे आपकी इमेज हो उस लोकेशन से इमेज को उठा लीजिए। तो हम दिस पीसी में जाते हैं, पिक्चर में जाएंगे और यहाँ पे पिक्चर में आएंगे। फिर हम यूट्यूब इमेज पे क्लिक करके इस वाले इमेज को यहाँ से हम ले लेते हैं। इमेज पे क्लिक किया और यहाँ से ओपन कर दिया, हमारी इमेज आ जाएगी। इसको हम इस वाले इमेज पे ड्रैग कर लेते हैं। ड्रैग करेंगे, फिर हम कंट्रोल टी बटन प्रेस करेंगे और इमेज जो है इमेज का साइज हमको थोड़ा छोटा कर लेना है। शिफ्ट बटन के साथ इमेज का साइज यहाँ से हम छोटा करेंगे कुछ ऐसे। शिफ्ट के साथ हमको इमेज का साइज छोटा करना है ताकि जो हमारी इमेज हो बिल्कुल परफेक्ट यहाँ पे छोटी हो जाए। इतना काम करने के बाद तो इस वाले इमेज को हमें बिल्कुल ऊपर रखना है। तो यहाँ पे अभी हमारा सिलेक्शन है तो इंटर बटन प्रेस करेंगे और इस वाली लेयर को उठा के बिल्कुल हम सबसे ऊपर ले जाएंगे। फिर हम इस इमेज को यहाँ पे एडजस्ट करेंगे, कंट्रोल टी बटन प्रेस करेंगे, थोड़ा और छोटा कर लेना है शिफ्ट के साथ ताकि हमारी इमेज बिल्कुल परफेक्ट यहाँ पे बैठ जाए। हम इस तरीके से अपने इमेज को यहाँ पे करेंगे एडजस्ट, इंटर कर देंगे, हमारी इमेज यहाँ पे बिल्कुल परफेक्ट हो गई है। अब हम यहाँ पे टेक्स्ट टूल लेंगे और यहाँ पे क्लिक कर देंगे कुछ इस तरीके से।
यहाँ पे फॉन्ट हमको एरियल ले लेना है और ब्लैक जो है यहाँ पे आके हमको ब्लैक लेना है और फॉन्ट का साइज 36 ले लेना है और यहाँ से जो भी टेक्स्ट हम लिखें उसका कलर येलो रखना है। ये सेटिंग हम यहाँ से कर लिए। फिर यहाँ पे हम टाइप कर लेते हैं ए डी सी ए। यहाँ पे हम ए डी सी ए टाइप करेंगे और ये बिल्कुल परफेक्ट ए डी सी ए हमारा यहाँ पे टाइप हो जाएगा कुछ इस तरीके से। फिर मूव टूल ले लेंगे और हम यहाँ पे टेक्स्ट टूल एक बार फिर लेंगे और यहाँ पे क्लिक करेंगे, डबल क्लिक कर दिया और इसका जो साइज है थोड़ा साइज हम कम करेंगे। यहाँ पे आएंगे और हम यहाँ पे इसका साइज रख लेते हैं ten point, ten point size रखेंगे और एरियल और ब्लैक यहाँ पे हमको रख लेना है। यहाँ पे हमको टाइप कर लेना है advance diploma in computer application. तो यहाँ पे हम टाइप कर लेते हैं, आप जो भी लिखना चाहो वो चीज़ यहाँ पे टाइप कर सकते हो। यहाँ पे हमने टाइप कर लिया advance diploma in computer application. इसको हम पूरा सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट कर लिया, थोड़ा साइज इसका हमें छोटा कर लेना है तो यहाँ पे हम 9 पॉइंट रखेंगे और इसको उठा के हमको बिल्कुल यहाँ पे रख लेना है कुछ इस तरीके से। और इसका जो कलर है, कलर हमको वाइट कर लेना है तो यहाँ पे इसका कलर वाइट करेंगे और हम मूव टूल ले लेंगे, बिल्कुल कुछ इस तरीके से हमको टाइप कर लेना है। यहाँ पे जो ए डी सी ए लिखा है, ए डी सी ए को यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और थोड़ा ए डी सी ए को हम ऊपर रख लेंगे। ए डी सी ए को यहाँ से सेलेक्ट करके ए डी सी ए को ऊपर रख लेना है। यहाँ पे हम ए डी सी ए पे क्लिक करेंगे और इसको उठा के इस तरीके से एडजस्ट कर लेना है। आप अपने हिसाब से जो भी एडजस्ट करना हो वो चीज़ एडजस्ट कर लीजिए। यहाँ पे हम इस वाले को यहाँ पे एडजस्ट कर लेते हैं। इतना काम करने के बाद यहाँ पे जो ए डी सी ए है इसी की हमें एक डुप्लीकेट चाहिए। ए डी सी ए पे क्लिक करेंगे और अल्ट के साथ हमको एक इसी की डुप्लीकेट यहाँ पे निकाल लेनी है। डुप्लीकेट आ जाएगी। यहाँ पे टेक्स्ट में आके और इसके जगह पे हम टाइप कर लेंगे computer course. Computer course type करने से पहले यहाँ पे टेक्स्ट को थोड़ा छोटा कर लेना है और यहाँ पे हम टाइप करेंगे कंप्यूटर कोर्स। कंप्यूटर कोर्स टाइप किया, सेलेक्ट करेंगे, इसको सेलेक्ट कर लिया और इसका कलर हमको यहाँ से रेड कर लेना है। रेड करेंगे और ओके कर देंगे और इसको हम उठा के बिल्कुल यहाँ पे इस तरीके से फिट कर देंगे और यहाँ से हम मूव टूल ले लेंगे। इसमें हमारा बिल्कुल परफेक्ट कंप्यूटर कोर्स अप्लाई हो जाएगा। आप इसका साइज़ कम ज़्यादा करना चाहो तो सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ से भी साइज़ आप कम ज़्यादा कर सकते हो, जितना चाहो यहाँ पे टाइप कर सकते हो। जैसे यहाँ पे हम 21 चाहते हैं तो यहाँ पे 21 टाइप करेंगे या 20 चाहते हैं तो यहाँ पे 20 टाइप करेंगे, कुछ इस तरीके से। और यहाँ पे मूव टूल ले लेंगे। तो यहाँ पे हमने इतना रेडी कर लिया है। फिर हम यहाँ पे जैसे कि जो भी इससे रिलेटेड हमको वर्क करना है यहाँ पे हम टाइप कर लेते हैं। यहाँ पे एडवांस डिप्लोमा है, इसी की डुप्लीकेट हम यहाँ पे निकाल लेते हैं। अल्ट के साथ इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे हम टेक्स्ट टूल ले लेंगे और जो भी हमको यहाँ पे लिखना है इसको सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे हम लिख लेते हैं।
यहाँ पे हमने लिख लिया eligibility, age, limit, syllabus और फीस। इसको यहाँ से कर लेंगे सेलेक्ट। सेलेक्ट करना है और इसका कलर यहाँ से हमको येलो कर लेना है। आप अपने हिसाब से जो भी कलर रखना चाहो उस कलर को एडजस्ट कीजिए। यहाँ पे हमने येलो कलर लिया और इसको हम कुछ इस तरीके से बिल्कुल बराबर एडजस्ट कर लेना है। इतना वर्क करने के बाद यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे। हमको एक इमेज लेनी है तो मूव टूल लिया, डबल क्लिक किया और जिस भी इमेज को आप लेना चाहते हो यहाँ से उस इमेज पे क्लिक कीजिए और ओपन कीजिए और ये इमेज आपकी यहाँ पे आ जाएगी। यहाँ पे हम ले लेंगे मूव टूल और इसको हम इस पे ले आएंगे कुछ ऐसे। इमेज हमारी यहाँ पे बिल्कुल आ जाएगी। इतना काम करने के बाद हमको आना है सेलेक्ट में, कलर रेंज में आना है और यहाँ पे क्लिक कर देना है और यहाँ से ओके कर देना है और डिलीट कर देंगे। कंट्रोल डी कर देंगे, डी सेलेक्ट हो जाएगा, इमेज हमारा जो था बिल्कुल परफेक्ट आ जाएगा। कंट्रोल टी करेंगे, शिफ्ट के साथ इमेज का साइज यहाँ से हम छोटा कर लेंगे कुछ ऐसे और इसको हम बिल्कुल यहाँ पे एक एडजस्ट करेंगे और इंटर कर देंगे। इसकी डुप्लीकेट निकालना है, अल्ट के साथ इस इमेज की एक डुप्लीकेट यहाँ पे रख लेंगे, फिर अल्ट के साथ एक डुप्लीकेट इसकी हम यहाँ पे रख लेंगे ऐसे। इतना काम करने के बाद यहाँ पे हमको लिख लेना है फुल डिटेल इन हिंदी, क्योंकि हम बिल्कुल कोर्स से रिलेटेड है तो हम यहाँ पे लिख रहे हैं। आप जो भी लिखना चाहो बिल्कुल उस तरीके से यहाँ पे लिख सकते हो। यहाँ पे हमने टाइप कर लिया और इसको हम बिल्कुल इस तरीके से एडजस्ट करेंगे। यहाँ पे इसको सेलेक्ट करेंगे और इसका साइज थोड़ा यहाँ से हम इंक्रीज कर लेते हैं ऐसे, और इसको हम यहाँ पे रखेंगे और इस वाली इमेज को हम यहाँ पे रख लेंगे। इसको यहाँ पे रख लिया, मूव टूल लिया और इस वाले इमेज को यहाँ पे हम एडजस्ट कर लेंगे कुछ ऐसे। यहाँ पे हमारा पूरा थंबनेल रेडी हो गया है। अब हम इसे सेव करना चाहते हैं तो फाइल में आएंगे, यहाँ पे सेव पे क्लिक करेंगे और आप इस थंबनेल को किस फॉर्मेट में सेव करना है यहाँ पे क्लिक करेंगे फॉर्मेट में, और इसके हम जेपीजी में सेव करना चाहते हैं। फिर हम फाइल नेम में इसको किस नाम से सेव करना है तो हम यहाँ पे टाइप कर देंगे UPCISS के नाम से हम सेव करना चाहते हैं। किस लोकेशन पे, तो डेस्कटॉप पे सेव करना है और यहाँ से हम सेव पे क्लिक कर देंगे। सेव पे क्लिक किया, फिर यहाँ से हमको ओके कर देना है। जो ये इमेज है, ये इमेज हमारी पूरी तरीके से सेव हो गई। इसको यहाँ से हम मिनिमाइज कर देते हैं। हमने मिनिमाइज किया तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे हमारा जो थंबनेल था UPCI के नाम से सेव हो गया है। इसको यहाँ पे हम ओपन कर लेते हैं। तो आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे कितना परफेक्ट हमारा थंबनेल बना है। अगर आप लोग कुछ इस तरीके से YouTube thumbnail बनाना चाहते हो तो बहुत ही आसानी से Photoshop में बना सकते हो। तो आप लोगों को यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर विडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना। अगर आप लोग हमारे चैनल के माध्यम से ADCA बेसिक कोर्स बिल्कुल शुरू से सीखना चाहते हो तो फ्री में सीख सकते हो। जब हम ADCA का बेसिक कोर्स पूरा कंप्लीट कर लेंगे तो आप लोगों को बताएंगे कि आप लोग ADCA का सर्टिफिकेट कैसे प्राप्त कर सकते हो। तो चलिए हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for this watching video.